हेलो फ्रेंड्स, हमसे आज एक सवाल पूछा गया कि प्रेगनेंसी के दौरान यदि अम्बिलिकस इस तरीके से बाहर पॉप आउट हो रही है तो क्या नॉर्मल है या एबनॉर्मल है, या किसी प्रकार की कोई बीमारी है, इसके लिए किसी प्रकार के ऑपरेशन की ज़रूरत पड़ेगी या ये अपने आप से ठीक हो जाएगा। तो मैं doctor Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, आज आपको इसी के बारे में बताने जा रही हूँ। जब भी अम्बिलिकस बाहर की तरफ पॉप आउट होती है, बल्ज होती है, तो उसको एक प्रकार से Umbilical Hernia कहा जाता है। बट प्रेगनेंसी में भी ऐसा कॉमनली देखा जाता है क्योंकि प्रेगनेंसी के अंदर पेट के अंदर बच्चा होता है, जिससे कि, अ, अंदर का प्रेशर बढ़ जाता है, क्योंकि अंदर एक स्पेस कम हो जाता है। तो जैसे स्पेस का यूटिलाइजेशन होने लगता है, बच्चा ग्रो करता है, साथ में इंटेस्टाइन वगैरह डिस्टेंड होती हैं, तो डेफिनेटली अंदर प्रेशर इंक्रीज़ होता है और अंदर प्रेशर इंक्रीज़ होने के कारण अम्बिलिकस बाहर की तरफ पॉप आउट हो जाती है और उसमें कभी-कभी इंटेस्टाइन वगैरह भी आ जाती है। तो ऐसा इसलिए होता है कि किसी-किसी की मांसपेशियां या अंदर का जो रेक्टस शीथ होता है वो कमज़ोर होता है और जो अम्बिलिकल रिंग होती है वो डायलेट हो जाती है, जिसकी वजह से उसके अंदर इंटेस्टिनल कंटेंट आ जाते हैं। प्रेगनेंसी में ये होना अनकॉमन नहीं है और जैसे ही डिलीवरी होती है अंदर का प्रेशर नॉर्मलाइज हो जाता है तो ये भी नॉर्मल हो जाता है। बट डेफिनेटली वो नॉर्मल वाला साइज़ यानी कि जो पुराना वाला साइज़ है वो नहीं आ पाता है, क्योंकि रिंग कुछ डायलेट हो चुकी होती है और स्किन भी कुछ फ्लफ़ी हो चुकी होती है, यानी कि लूज़ हो चुकी होती है। और ऐसी लेडीज़ को भविष्य में आगे चलकर Umbilical Hernia बनने की संभावना भी होती है। तो यदि आप अपने मसल्स का टोन अप रखते हैं, यानी कि अपना जो एब्डोमिनल वॉल की जो मसल्स है उसके लिए जो क्रंचिंग exercises होती हैं, यदि आप वो करते हैं तो आपका मसल टोन यदि रिगेन हो जाता है, यानी कि वापस आ जाता है, तो इसके चांसेस कम हो जाते हैं। बट फिर भी हम ये नहीं कह सकते कि ये बिल्कुल पूरी तरीके से ठीक हो जाएगा। और यदि ये परेशानी बनी रहती है डिलीवरी के बाद भी, तो इसका ऑपरेशन करने की ज़रूरत होती है, जिसमें जो Umbilical Hernia जो बना है उसमें हर्निया को अंदर पुश किया जाता है और जो रिंग बन गई है, जो डायलेट हो गया है या स्पेस बन गया है, उसको क्लोज़ किया जाता है। और कभी-कभी उसके ऊपर मैश भी लगानी, यानी कि इसको बोलते हैं ना जाली डालकर रिपेयर करते हैं, तो वो भी करना पड़ता है। ये ओपन सर्जरी से और दूरबीन वाली सर्जरी से दोनों से संभव होता है। Laparoscopically is much better than open surgery because उसमें बड़ा चीरा नहीं लगता है, छोटे छेद से ऑपरेशन होता है और जाली अंदर की तरफ अप्लाई की जाती है, जिससे कि जब अंदर प्रेशर बनता है तो जाली ऊपर जाकर और चिपकती है, हटती नहीं है। लेकिन जब ओपन ऑपरेशन किया जाता है तो जाली ऊपर की तरफ लगाई जाती है और अंदर का प्रेशर जब आता है तो जाली के हट जाने की संभावनाएँ होती है। लेकिन definitely laparoscopic operation open surgery से थोड़ा कॉस्टली होता है, क्योंकि उसमें जो मैश लगती है वो भी अ, अलग क्वालिटी की मैश लगती है, जिसका कि, अ, प्राइस नॉर्मल वाली मैश से ज़्यादा होता है। लेकिन ये वर्थ है स्पेंड करना। तो अगर आपको लगता है कि आपको Umbilical Hernia बन गया है और उसकी सर्जरी करानी है तो definitely you should choose laparoscopic surgery.
अब प्रेगनेंसी में अगर इस प्रकार की समस्या है तो उस समय पर आप ज़्यादा कुछ कर नहीं सकते, इसके लिए कोई मैनेजमेंट ऐसा है नहीं जिसके लिए कि हमें कुछ करना होता है। उस टाइम तो आप ज़्यादा से ज़्यादा हैवी वज़न यानी कि भारी वज़न ना उठाएं, खांसी और कब्ज़ी का आपको ध्यान रखना होता है ताकि अंदर का प्रेशर और ना बढ़े, क्योंकि जब भी खांसी आप करते हैं या कब्ज़ी के लिए आप जब भी पॉटी पास करने के लिए ज़ोर लगाते हैं तो एब्डोमिनल प्रेशर यानी पेट के अंदर का प्रेशर बढ़ता है और ये समस्या बढ़ जाती है। तो आप प्रेगनेंसी के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा इन चीज़ों का ध्यान रख सकते हैं। बाकी प्रेगनेंसी के दौरान किसी प्रकार की सर्जरी एडवाइस नहीं की जाती है और ये काफ़ी हद तक फिजियोलॉजिकल होता है, जो 50-60% केसेस में प्रेगनेंसी के बाद डिलीवरी होने के बाद नॉर्मल हो जाता है और यदि ये परसिस्ट करता है तो जैसा कि हमने आपको बताया इसके लिए सर्जरी की रिक्वायरमेंट होती है। इससे रिलेटेड यदि और कोई सवाल हैं आपके तो हमें कमेंट बॉक्स में आप लिख के पूछ सकते हैं। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।